जी हाँ दोस्तों, इस वक्त क्वीन शहनाज कौर गिल को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, hunarbaaz show जिसकी शूटिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है और शहनाज पंजाब की क्वीन हिंदुस्तान की kaitrina kaif पहुंच चुकी है hunarbaaz show में। जी हाँ, सही सुना आपने, लंबे वक्त से फैंस इंतजार कर रहे थे किस एपिसोड में शहनाज आएंगी, किस टाइम पर आएंगी और क्या परफॉर्मेंस देंगी शहनाज कौर गिल hunarbaaz show में। जी हाँ, एक नहीं कई सारी जो परफॉर्मेंस है वो फिर से शहनाज ने अपने सिद्धार्थ के लिए तैयार किया है hunarbaaz show के अंदर, जिसे देख Parineeti Chopra, Bharti Singh और Karan Johar भावुक हो उठे। शहनाज के शूटिंग के दौरान शहनाज ने ऐसी ऐसी बातों का खुलासा किया जिसे सुनकर सभी बैठे वहां पर मौजूद भावुक हो उठे। जी हाँ, शहनाज ने कई सारी बातें जो हैं, कई सारे ज्ञान जो हैं जिस प्रकार से सलमान को दिए, सलमान के साथ शेयर करे अपने ज्ञानों का भंडार, जिस तरह से शहनाज आजकल सोशल मीडिया पर खूब ज्ञान दे रही हैं, जो भी उन्होंने सीखा है वो चाहती हैं कि पूरी हिंदुस्तान की जनता जो है वो सीखे और उनकी भी आत्मा मेरी तरह जो है वो पवित्र हो जाए, उनकी भी आत्माओं पर जिस तरह से मेरी आत्मा बिल्कुल साफ है, सफ़ेद है, कोई दाग नहीं है, कोई धब्बा नहीं है मेरी आत्मा पर, उसी तरह से सभी की आत्माएं जो हैं साफ हो जाए। जी हाँ, आजकल वो आत्माओं के ज्ञान में ज़्यादा घुस चुकी हैं क्योंकि वो बीके शिवानी जी जी के यहाँ ज़्यादा टाइम आश्रम में स्पेंड करती हैं। हर सप्ताह जो है वो रीटा माँ के साथ ब्रह्म कुमारी आश्रम में जाती हैं और वहाँ से ज्ञानों का भंडार जो है वो प्राप्त करके आती हैं और साथ में मोटिवेशनल चीज़ें जो हैं वो भी देखना शुरू कर दिया है शहनाज ने। ना सिर्फ इतना ही बल्कि वो आजकल मेडिटेशन भी करने लगी हैं रीटा माँ के साथ बैठकर। जी हाँ, काफ़ी कुछ सिद्धार्थ तो सिखा ही गए थे शहनाज को, लेकिन रीटा माँ ने भी काफ़ी कुछ जो है शहनाज को दुनियादारी के अलावा काफ़ी कुछ सिखाया है। भाई thank you रीटा माँ कि आपने सना को इतना स्ट्रॉन्ग बनाया है, हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद आपका। वेल, दोस्तों आपको बता दी hunarbaaz show को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। शहनाज कौर गिल को लेकर अखबार में भी खबर छप चुकी है अब तो कि lockup show में भी शहनाज आएंगी, पार्टिसिपेट करेंगी और Kangana Ranaut के lockup show में मौजूद होंगी शहनाज। साथ ही आपको बता दें, hunarbaaz की शूटिंग पहले ही हो चुकी है कंप्लीट, बस वो जो एपिसोड है, आने वाला एपिसोड, लाइव स्ट्रीमिंग तो नहीं होती है hunarbaaz show, लेकिन जो एपिसोड है वो या तो कल संडे को दिखाया जाएगा शहनाज वाला एपिसोड, जिसमें शहनाज ने गाना गाया अपने सिद्धार्थ के लिए डॉल वाले ड्रेस में बैठकर, और नहीं तो आपको बता दें उस शो को जो है अगले हफ्ते दिखाया जाएगा, क्योंकि hunarbaaz के जो मेकर्स हैं वो चाहते हैं कि हमारी टीआरपी बरकरार रहे, चाहे वो शहनाज के नाम पर हो, चाहे शहनाज के एपिसोड वाले दिन को लेकर हो, तो इसलिए वो लेट करते जा रहे हैं। लेकिन आपको बता दें शूटिंग जो है कंप्लीट हो गई है, बिहाइंड द सीन्स जितने भी हैं शहनाज ने वो शेयर कर डाले हैं अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर, जिसे आपको बता दें सिर्फ दो दिन के अंदर ढाई मिलियन जो है प्यार मिला है फैंस का, दर्शकों का। और साथ ही शहनाज ने behind the scene Bigg Boss पंद्रह का भी जो है शहनाज ने शेयर किया अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर, जिसे एक दिन में डेढ़ मिलियन के करीब जो है व्यू प्राप्त हुआ। अपने आप में बहुत बड़ी अचीवमेंट है दोस्तों। ना सिर्फ इतना ही, कल जो है शहनाज ने कौन आजकल कह सकते हैं शहनाज जो कंटेंट की बरसात कर रही हैं अपने फैंस के लिए, कह सकते हैं दो महीना जितना शहनाज ने गैप लिया है उस गैप को पूरा कर रही हैं। जितनी दूरी बनाई थी सोशल मीडिया से उतना ही वो अब अपने फैंस से जुड़ रही हैं। वेल आपको बता दें कल भी शहनाज ने एक शांतिपूर्ण वातावरण में जाकर अपने सिद्धार्थ को फील किया। ये उसी जगह पे शहनाज मौजूद हैं इस वक्त, उसी बीच पर मौजूद है जहां पर शहनाज सिड के साथ गई थी। और आज जो है शहनाज इन कबूतरों के बीच दाना खिलाती हुई नज़र आ रही हैं, खेलती हुई नज़र आ रही हैं, कबूतरों को उड़ाती हुई नज़र आ रही हैं, जिसे फैंस भरपूर प्यार दे रहे हैं, खूब पसंद कर रहे हैं इस वीडियो को। और शहनाज ने कल ही शेयर किया और कल के दिन में ही चार मिलियन के करीब जो है फैंस ने इस वीडियो पर अपना प्यार लुटाया है। और शहनाज जो है वहाँ पर जाकर अपने सिद्धार्थ को फील कर रही थी। एक बार 2020 में गई थी शहनाज और ये 2021 में। फैंस जो है फ़ूट-फुट कर रो रहे हैं शहनाज के इस वीडियो को देखकर, क्योंकि जब भी इस वीडियो को फैंस जो हैं देखते हैं तो उन्हें सिद्धार्थ की याद आती है कि जब 2020 में सना जो थी सिड के साथ गई थी और अब अकेले हैं यहाँ पर। लेकिन फैंस को ऐसा लगता है कि सना अकेले, लेकिन सना को हमेशा ये लगता है कि उनके सिद्धार्थ उनके पास हैं, उनकी रूह में हैं, उनकी आत्माओं में हैं, उनकी सांसों में हैं, और हमेशा वो अपने सिद्धार्थ को रिप्रेजेंट यूं ही करती रहेंगी हर स्टेज पर। और आपको बता दें दोस्तों, hunarbaaz show में भी शहनाज जो हैं अगले हफ्ते या फिर कल संडे को दिखाया जाएगा। ये अभी कलर्स वालों ने जो है अनाउंस नहीं किया है कि कब आएंगी, किस डेट को आएंगी। उन्होंने एक्स-, एक्साइटमेंट बना रखी है फैंस में ताकि जो एक्साइटमेंट है वो बरकरार रहे और टीआरपी उनकी बरकरार रहे, इसलिए वो अभी डेट जो है अनाउंस नहीं कर रहे हैं। लेकिन ये बात पक्की है कि hunarbaaz show के एपिसोड में शहनाज जो है वो दिखाई देंगी गाना गाते हुए। तो दोस्तों कितने एक्साइटेड हैं आप, ज़रूर बताइएगा कमेंट करके।